नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pathik The Guide में। अपनी ज्योतिर्लिंग यात्रा की सीरीज में आज हम बात करेंगे शिव के नवे ज्योतिर्लिंग बैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग की। बाबा बैद्यनाथ धाम कैसे जाएं, कहां रुकें, कितने दिनों के लिए जाएं तथा कितना खर्च आएगा, इन सब की जानकारी मैं अपनी इस वीडियो में दूंगा। सबसे पहले बात करते हैं कि बैद्यनाथ धाम कितने दिनों के लिए जाएं। तो बाबा बैद्यनाथ धाम की यात्रा दो दिन में पूरी हो जाएगी। अब बात करते हैं कि baijnath dham kaise jaye. तो बैद्यनाथ धाम की यात्रा की शुरुआत सुल्तानगंज से होती है। सुल्तानगंज आप ट्रेन व बस दोनों ही तरीकों से जा सकते हैं। सुल्तानगंज में गंगा स्नान करने के पश्चात दो पात्रों में गंगा जल भरकर ब्राह्मण से अपनी यात्रा सफल होने का संकल्प लेकर अपनी यात्रा शुरू करें। सुल्तानगंज का गंगा जल बाबा बैजनाथ पर चढ़ाने की परंपरा है। प्रत्येक वर्ष सावन माह में कांवरिया अपनी कांवर यात्रा यहीं से शुरू करते हैं। सुल्तानगंज से देवघर की दूरी लगभग 110 किलोमीटर दूर है। आप यहां से पैदल कांवर यात्रा करके देवघर पहुंच सकते हैं। यदि आप चाहें तो सुल्तानगंज से देवघर बस के द्वारा भी पहुंच सकते हैं। बस की यात्रा लगभग पाँच से छः घंटे की होती है। देवघर पहुंचकर सबसे पहले होटल बुक करें। होटल बस स्टैंड के पास ही मिल जाएगा। यहाँ पर आपको 500 से 1000 में अच्छा होटल मिल जाएगा। होटल में चेक इन करने के पश्चात बैजनाथ मंदिर जाएं। यह बस स्टैंड से थोड़ी दूरी पर ही है। बस स्टैंड से मंदिर आपको पैदल ही जाना होगा। मंदिर में भक्तों की भारी भीड़ जमा रहती है, जिससे दर्शन करने में तीन से चार घंटे का समय लगेगा। यदि आप चाहें तो वीआईपी टिकट लेकर शीघ्र दर्शन कर सकते हैं। यदि आप चाहें तो वहां के स्थानीय ब्राह्मण के द्वारा भी शीघ्र दर्शन कर सकते हैं। अब बात करते हैं बैजनाथ ज्योतिर्लिंग तथा मंदिरों की। बैजनाथ ज्योतिर्लिंग ग्यारह उंगली ऊंचा है तथा इस पर लंकेश के अंगूठे का निशान है। बैजनाथ मंदिर कमल के आकार का है तथा इस मंदिर की ऊंचाई लगभग बहत्तर फीट है। ऐसी मान्यता है कि इस मंदिर का निर्माण स्वयं भगवान विश्वकर्मा द्वारा की गई है। बैजनाथ ज्योतिर्लिंग को कामना लिंग भी कहा जाता है। यहाँ भक्तों की मनोकामना पूर्ण होती है। सुल्तानगंज से भरे हुए पात्रों में से एक पात्र का गंगा जल बाबा बैजनाथ पर चढ़ाएं। बाबा बैजनाथ धाम में 22 देवी देवताओं के मंदिर हैं। बाबा बैजनाथ मंदिर के सामने ही इक्यावन शक्तिपीठों में से एक माता सती का मंदिर है, जिसे हाद्रपीठ मंदिर कहते हैं। यहाँ पर माता सती का हृदय गिरा था। बैजनाथ धाम में भगवान शिव तथा माता पार्वती दोनों के होने के कारण इस मंदिर की महत्ता और अधिक बढ़ जाती है। यहाँ पर भगवान शिव तथा माता पार्वती को गठबंधन में रक्षा सूत्र से जोड़ा गया है। दूसरे दिन की शुरुआत बासुकीनाथ मंदिर से करें। बासुकीनाथ मंदिर देवघर से लगभग 42 किलोमीटर दूर है, जिसके लिए आपको टावर चौक से ऑटो या कार मिल जाएगी। बासुकीनाथ मंदिर में भी भक्तों की भारी भीड़ जमा रहती है, इसलिए यहाँ भी दर्शन करने में दो से तीन घंटे का समय लगता है। सुल्तानगंज से भरे हुए दूसरे पात्र के गंगा जल को यहाँ चढ़ाया जाता है। ऐसी मान्यता है कि बाबा बैजनाथ के दर्शन के पश्चात बासुकीनाथ बाबा के दर्शन करना अनिवार्य है, नहीं तो यात्रा सफल नहीं होती है।
इसके अतिरिक्त आप यहाँ हरेला जोड़ी, नौलखा मंदिर, त्रिकुट हिल्स, नंदन पहाड़ तथा तपोवन जा सकते हैं। देवघर में दो दिन दर्शन करने के पश्चात दूसरे दिन शाम को आप वापसी कर सकते हैं। देवघर से आठ किलोमीटर दूर जस्सीडीह जंक्शन से आपको ट्रेन मिल जाएंगी। अब बात करते हैं आके बजट की, तो यहाँ पर आप चार हज़ार रुपये में आराम से घूम लेंगे, जिसमें होटल, फूडिंग व लोकल कन्वेंस सब इंक्लूड है। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। यदि कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछें। आगे और ऐसी वीडियोज पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thanks for watching.